और देखिए जब आपको एक banner आ जाएगा बनाने तो एक से ज़्यादा जितना मर्जी उतना banner आप बना सकते हैं डिजाइनिंग करके, ठीक। इसका पहले आपको कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए।
जय हिंद, मैं सुजीत आपके अपने YouTube channel computer Wala में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे YouTube banner किस प्रकार से बनाया जाता है। यदि आपके पास photoshop 7.0 हो या PS हो, कोई भी हो तो उसमें आप बना सकते हैं, क्योंकि photoshop का जो वो banner होता है photoshop में बनाने के लिए youtube banner, सबसे उसका महत्वपूर्ण भूमिका साइज निभाता है। साइज कौन सा ले, कौन साइज कहाँ से कट करे, तो अगर वो अगर आप परफेक्ट अगर नहीं बनाते हैं फिर आपका चैनल में परफेक्ट से जाके वो नहीं लगेगा। किस प्रकार से बनाएंगे तो टीवी के लिए, लैपटॉप, कंप्यूटर के लिए और मोबाइल के लिए सभी लगेगा। हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इसके लिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन बोर्ड पे।
इसके लिए हम लोग photoshop में आ जाएंगे और photoshop में आने के बाद हम लोग क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे banner है, देख लेते हैं banner. चलिए ये banner है, यहाँ पे banner है, इस प्रकार से banner बनाना है। अब देखिए banner किस प्रकार से बनाएंगे ताकि मोबाइल में भी सही दिखाई दे और लैपटॉप में भी सही। जैसे देखिए यहाँ पे है, तो यहाँ पे हम जो लिए हुए हैं, इसको बनाए हुए हैं, तो ये लैपटॉप में या कंप्यूटर में पूरा दिखाएगा, यहाँ से लेके पूरा। और इसके बाद मोबाइल में आपको यहाँ से इतना दूर है जो दिखाई देगा, ये दिखाई देगा। तो यही banner सेम टू सेम हम लोग बना के देखेंगे। और देखिए जब आपको एक banner आ जाएगा बनाने तो एक से ज़्यादा जितना मर्जी उतना banner आप बना सकते हैं डिजाइनिंग करके, ठीक। इसका पहले आपको कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए। चलिए तो इसके लिए photoshop में आ गए और photoshop में आने के लिए सबसे पहले एक हम पेज लेंगे, ठीक। पेज का साइज पिक्सल में होगा, क्या चीज़ में होगा, पिक्सल में। और पिक्सल में कितना होगा, तो इसका जो विद विद है जो हो जाएगा पच्चीस सौ साठ, पच्चीस सौ साठ, और वो भी क्या चीज में होगा, ये पिक्सल में होगा। और उसका बाद हाइट हो जाएगा चौदह सौ चालीस, ये भी पिक्सल में होगा। तो इस प्रकार से एक नया पेज हम ले लिए। अब ये पेज तो ले लिए, अब इसको हम किस प्रकार से अरेंज करेंगे ताकि ये है जो वो सेव करेंगे तो एक अच्छा सा है जाके वहीं पे चिपक जाए। तो इसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले देखिए ये पूरा है जो साइज है भी के लिए है, ठीक। जब एलसीडी में देखेंगे तो उस समय क्या हो जाएगा, पूरा दिखाएगा। तो एलसीडी में तो उतना देखता नहीं है, इसके लिए अगर आपको अगर ऊपर भी कस्टमाइज करना हो, नीचे भी करना हो तो आप कर सकते हैं। तो चलिए हम इसके लिए अब सबसे पहले कहाँ चलते हैं, व्यू में चलते हैं। यहाँ गाइड में जाएंगे। व्यू में जाने के बाद क्या करेंगे, गाइड में जाएंगे। अब पहले हम लोग क्या करते हैं, हॉरिजेंटल में ले लेते हैं। चलिए हॉरिजेंटल में सबसे पहला लेते हैं पाँच सौ एक, यहाँ पे पी एक्स पिक्सल में लेंगे, ठीक, पाँच सौ एक। तो एक गाइडलाइन यहाँ पे आ गया।
फिर इसके बाद क्या करेंगे, एक और गाइडलाइन लेना है। तो ये गाइडलाइन के लिए क्या करेंगे, न्यू गाइडलाइन। ये गाइडलाइन का साइज देंगे कितना, तो दो दो हजार चौंसठ, ये भी पिक्सल में देंगे तो पी एक्स, ठीक। तो यहाँ से हो गया। अब हम लोग ऊपर से भी काट के बनाएंगे हाइट में, ठीक। तो इसको भी देखना होगा, तो इसके लिए एक और गाइडलाइन लेंगे, ठीक, न्यू गाइडलाइन। और न्यू गाइडलाइन लेने के लिए यहाँ हॉरिजेंटल आप करेंगे, वर्टिकल नहीं, क्योंकि आप ऐसे से ऐसे करना है। तो इसका साइज लेंगे क्या, तो इसका लेंगे 507 पी एक्स। ये याद रखिएगा, अगर इतना इतना साइज नहीं लीजिएगा फिर आप banner तो बना लीजिएगा, लेकिन आप जब वहाँ पे सेट कीजिएगा तो आपका सेट सही से परफेक्ट नहीं होगा। तो इसको आपको याद रखना होगा। सबसे पहले 507 पिक्सल ले लिए, फिर इसके बाद एक और ले लेते हैं, जिसका कितना ले लेते हैं, तो ले लेते हैं क्या, वो साइज लेना ही पड़ेगा, ठीक, 929 पिक्सल, पिक्सल ये हो जाएगा हॉरिजेंटल में, ठीक। अब ये है जो साइज ये बन चुका है, ये साइज बना, ये पूरा में जो बनेगा वो टीवी में दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक जो बनेगा वो लैपटॉप या कंप्यूटर में दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ से जो ये वाला है इसमें बनेगा जो मोबाइल में दिखाई देगा। तो यहाँ तक देख लिए। अब यहाँ तक देखने के बाद अब इसको हमको सजाना है। तो देखिए इसको सजाने के लिए हमको बनाना है किस हिसाब से, ये पीछे वाला है जो banner है यहाँ पे ये है, ऐसा बनाना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले इसमें एक पीला कलर से फिल कर देते हैं। आपको जो कलर से फिल करना हो आप कर सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ हम पकड़ के इसको पहले खींच देते हैं इस प्रकार से। इसमें कलर रेड है, हम कौन सा दे देते हैं, येलो दे देते, पीला दे दिए। चलिए ये पीला हो गया। अब इसके बाद ये दोनों तरफ से हमको क्या करना है, कुछ डिजाइनिंग देना है। आपको यूट्यूब का थंबनेल देना है तो डाउनलोड कर लीजिए गूगल से, फिर या किसी प्रकार की अगर फोटो देना हो, अपना फोटो देना हो तो वो ले लीजिए। हम ये दो फोटो यहाँ पे हम रखे हुए हैं, ठीक। ये दोनों फोटो हम गूगल से ले लिया। इसको हम दोनों साइड से क्या करते हैं, इसको अरेंज करते हैं। कंट्रोल टी से ट्रांसपेरेंट करके इसको छोटा कर लेते हैं और छोटा करने के बाद इसको हम यहाँ पे क्या करते हैं, फिट कर देते हैं। चलिए ये फिट हो गया। फिर अब इस साइड से भी एक है, ठीक। तो इसको तो ये तो हो गया, इसको हटा दिए, इसको भी ले आए और इसको लाने के बाद यहाँ से कंट्रोल टी से ट्रांसपेरेंट कर देंगे और ट्रांसपेरेंट करने के बाद इसको भी क्या करेंगे, यहाँ पे चिपका देंगे। हो गया। हल्का ये और इधर आ जाएगा तो देख लेंगे अपने हिसाब से। और इसके बाद थोड़ा इधर कर दिए और यहाँ पे ये हो गया। चलिए अब इसके बाद क्या करना है, इसमें लिखना है, डिजाइनिंग करना है। देखिए टीवी के लिए बनाना हो कितना बार कहते हैं, टीवी के लिए अगर बनाना हो तो पूरा में डिजाइनिंग कीजिए आप, या फिर लैपटॉप के या कंप्यूटर के लिए तो यहाँ से, और मोबाइल के लिए तो यहाँ से, ठीक। तो मोबाइल और कंप्यूटर ये दोनों के तो आपको बनाना होगा, टीवी के नहीं बनाएगा फिर भी चलेगा, और ये दोनों के तो। अब इसके बाद हमको क्या करना है, कंप्यूटर वाला लिखना है। आप अपना चैनल के नाम लिख दीजिएगा, ठीक।
Computer Wala लिखना है। हम उससे पहले क्या करते हैं, एक अपना फोटो भी ले लेते हैं। चलिए एक फोटो रखे हुए, ये फोटो ले लेते हैं। फोटो ले लिए, इसका है जो बैकग्राउंड हम हटा चुके हैं, आप पहले से आप हटा लीजिएगा। और कंट्रोल शिफ्ट आई इसको हम सिलेक्ट कर लिए और इसको क्या करते हैं, इसको कंट्रोल और अल्ट के साथ कॉपी करके इस पे लिया है। कंट्रोल टी से ट्रांसपेरेंट करके इसको क्या किए, छोटा कर लिए। और ये अंदर है तो कंट्रोल शिफ्ट और जो मिडिल ब्रैकेट होता है उससे ऊपर ले आएंगे। चलिए उसके बाद इसको हम छोटा कर लेते हैं। अब इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे, यहाँ पे गोला सा सिंबल हम ले लेते हैं, एलिप्टिकल। आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा, जो आपको ज़रूरत अच्छा लगे वो ले लीजिएगा, या किसी भी और प्रकार के डिजाइनिंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे महत्वपूर्ण भूमिका सबसे पहले आपको बता देते हैं, पेज लेना होता है। पेज आप ध्यान रखिएगा कि पेज जो लेते हैं सबसे पहले 2560 और 1440, ये भी क्या चीज़ में, पिक्सल में, ये ले लिए। और ये लेने के बाद देख लेते इसका कलर कौन सा है। चलिए ये हो गया, इसका कलर थोड़ा केसरिया टाइप का है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा केसरिया टाइप के कर देंगे। चलिए यहाँ पे चले आए और आने के बाद हम यहाँ से कलर ले लेते हैं। आप अपना यहाँ से कलर चूज कर लीजिएगा, ये कलर है यहाँ पे ले लिए और इसमें हम कलर क्या करते हैं, फिल कर दिए। आप दूसरा कलर भी ले सकते हैं। कंट्रोल टी से ट्रांसपेरेंट कर दिए, इसको थोड़ा क्या किए हम बड़ा कर दिए, इस प्रकार से हो गया। कंट्रोल टी से ट्रांसपेरेंट, थोड़ा हम क्या करते हैं इसको ऊपर कर लेते हैं, हो गया। अब इसमें क्या करना है, हम स्ट्रोक लगाते हैं। गोला थोड़ा करने के लिए बाहर से क्या करते हैं, स्ट्रोक लगाते हैं, थोड़ा सा मोटा कर देते हैं। आप अपने हिसाब से इसको मोटा कर लीजिएगा, ठीक, जितना आपको जरूरत होगा। देखिए ये और ये कलर दोनों मैचिंग नहीं करता है, एक ज़्यादा डार्क है एक कम है, इसके कारण भद्दा लगता है। तो यहाँ से आप कलर भी सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक। स्ट्रोक में आके यहाँ पे आइए और जो कलर यहाँ से ये कलर ही ले लेते हैं, यहाँ से ये कलर है, पीला से हल्का सा ये है, ठीक। तो यहाँ से कलर ले लिए और उसके बाद ओके कर दिए। कंट्रोल टी से इसको फिर से ट्रांसपेरेंट कर लेते हैं। पहले मूव टूल पे चले जाते हैं और कंट्रोल टी से ट्रांसपेरेंट करके और इंटर करके इसको हम यहाँ से एडजस्ट कर लिए, इस प्रकार से हम एडजस्ट कर लिए। ये यहाँ है, चलिए, और ये थोड़ा ये सटा हुआ है तो हम सटा लेते हैं। आपका अपने हिसाब से करना होगा, याद रखिएगा। और उसके बाद यहाँ ये अंदर है तो इसको कंट्रोल और शिफ्ट और जो पी के बगल में है तो उससे अंदर होगा और उसके बगल में है उसे बाहर हो जाएगा। कंट्रोल टी से इसको ट्रांसपेरेंट करके थोड़ा और क्या करते हैं, छोटा कर लेते हैं हम। तो यहाँ तक हो गया ये। अब इसमें हमको लिखना है Computer Wala, ठीक। अब अपना चैनल के नाम लिखिएगा या अपना हिसाब से डिजाइनिंग। देखिए ये तो आपके पास अगर photoshop का नॉलेज है तो आप अपने हिसाब से तो इसमें कस्टमाइज कर सकते हैं। मेन यहाँ पे दिक्कत होता है कि यहाँ पे किस प्रकार से इसका पेज को लिया जाए। और इसके बाद हम यहाँ पे चलिए लिख लेते हैं Computer Wala लिख लेते हैं, ये स्मॉल में लिखा गया, हम कैपिटल में लिख लेते हैं, कैपिटल में। और कैपिटल में लिखने के बाद इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। देखिए ये फॉन्ट भी आप देख लीजिएगा कौन सा फॉन्ट आपके लिए अच्छा है, ठीक। दा फॉन्ट एक वेबसाइट है जहाँ पे जाके आप अपने हिसाब से जैसा आपको फॉन्ट चाहिए डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए इसको हम क्या करते हैं, फिलहाल रेड कर लेते हैं। यहाँ पे आए और रेड कर लेते हैं और रेड करने के बाद इसको बड़ा छोटा आप अपने हिसाब से यहाँ पे कर सकते हैं, कर लिए। और अब ये करने के बाद इसका हम फिर क्या करते हैं, बॉर्डर इसका ब्लैक दे देते हैं। आपको जो ज़रूरत हो, जैसा अच्छा लगता हो वो बॉर्डर आप दे दीजिएगा। चलिए हम इसका बॉर्डर है ब्लैक दे दिया और इसका जो मोटा है जो थ्री नहीं टू कर दिया, ये हो गया, ठीक। और इंटर मार दिए, ये है जो साफ हो जाएगा कंट्रोल प्लस, देखिए ये इस प्रकार से हो गया, ये इस प्रकार से हो गया, तो यहाँ पे ये हो जाएगा सही। अब इसके बाद क्या करना है, अब इसके बाद इसमें जो काम करना है यहाँ पे हम थोड़ा देख लेते हैं। चलिए इसके बाद इसमें और क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ hardware software and technical knowledge. चलिए ये लिखा हुआ है तो हम लोग यही लिखते हैं। और इससे पहले यहाँ पे जो बॉर्डर यहाँ पे जो लिया गया है तो यहाँ से हम ले सकते हैं, तो यहाँ पे चले आए, ठीक। और यहाँ पे ये कलर, इसका कलर हम दे देते हैं ब्लैक से, ठीक, ब्लैक दे देते हैं यहाँ से। और ब्लैक देने के बाद ये सिलेक्ट नहीं है, चलिए हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और ये तो सिलेक्ट हो गया नहीं। चलिए यहाँ से आते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, पहले इस पे हम बॉर्डर दे दिए और बॉर्डर देने के बाद इसमें हम ये कलर फिल कर दिए। और फिल करने के बाद इसको कंट्रोल टी से करके और अपने हिसाब से ट्रांसपेरेंट करके आप इसको कर सकते हैं, जैसे मर्जी वैसे इसको व्यवस्थित कर सकते हैं। चलिए अब इसके बाद फिर इसमें हमको लिखना है फॉन्ट, आप अपने हिसाब से दा फॉन्ट पे चले जाइएगा और डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे क्या लिखना है, हार्डवेयर को थोड़ा ऊपर करके लिख लेते हैं हम, हार्डवेयर स्मॉल में या कैपिटल में, तो स्मॉल करके हम तो इस प्रकार से हार्डवेयर कॉमा सॉफ्टवेयर, ठीक, कंट्रोल ए से ऑल सिलेक्ट करें, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से इसको क्या कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। और उसके बाद क्या है, टेक्निकल नॉलेज, तो टेक्निकल नॉलेज है तो इसके लिए हम लोग चले आए और यहाँ पे लिख लेते हैं टेक्निकल नॉलेज।
टेक्निकल नॉलेज, टेक्निकल नॉलेज हो गया। और इसके बाद क्या करेंगे, इसको नीचे ले आएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, जो यहाँ से कलर चूज कर लेते हैं, ठीक, हम वाइट कर लिया, इस पे लाएंगे तो वाइट इस पे आ जाएगा। और इसको हम अपने हिसाब से छोटा बड़ा यहाँ पे कर सकते हैं, ये इस प्रकार से आप कर सकते हैं, ठीक। ये तो हो गया। इसको और छोटा चौड़ा थोड़ा करना है तो आप इस प्रकार से चौड़ा कर लीजिए, तो ये चौड़ा हो गया। अब इसमें जो नीचे लिखना लिखा हुआ है build your bright future in computer या टेक्निकल, तो इसको लिखने के लिए क्या करेंगे, देखिए ये है जो थोड़ा और चौड़ा ऊपर वाला हम कर लेते हैं, तो ऊपर वाला और चौड़ा कर लिए इस प्रकार से कंट्रोल टी से। फिर इसको लाना है तो इसको हम नीचे ले आते हैं, ठीक, हल्का इसको भी क्या कर लेते हैं, हल्का चौड़ा कर लेते हैं। और चौड़ा करने के बाद अब क्या करना है, इसको अब इसको पकड़ के कंट्रोल टी से ट्रांसपेरेंट करके इसको भी थोड़ा चौड़ा करके इसको भी क्या किए, नीचे कर दिया, यहाँ पे हो गया। अब इसके बाद क्या है, बिल्ड योर ब्राइट फ्यूचर, तो हम लिख देंगे यहाँ पे ये क्या है, इसको हम ब्लैक कर देते हैं, यहाँ पे आते हैं और आने के बाद यहाँ से हम ब्लैक कर देते हैं। चलिए B U I L D build your bright future in computer, ठीक, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से छोटा कर लेते हैं। और उसके बाद फिर क्या करते हैं, या टेक्निकल, तो हम लोग इस प्रकार से कर लेंगे। और इस, इसको है जो नीचे यहाँ पे लाके आप कर दीजिएगा, इस प्रकार से लाके इसको व्यवस्थित कर दीजिएगा। यहाँ से ये व्यवस्थित हो गया। अब इसको हम लोग कंट्रोल माइनस से छोटा करते हैं। अब देखिए ये जो गाइडलाइंस है ये यहाँ से हटा सकते हैं, नहीं तो सेव कीजिएगा तो ऑटोमेटिक, नहीं तो क्लियर गाइडलाइंस, गाइडलाइंस हट गया। अब इसको जो हम सेव करेंगे, चलिए इसको हम क्या करते हैं, सेव करते हैं। यहाँ डेस्कटॉप पे आते हैं और डेस्कटॉप पे आने के बाद हम लिख देते हैं इस पे banner. चलिए banner हो गया और इसको क्या किए हम जेपीजी में सेव कर लिए। तो अब तो ये सेव हो गया, ठीक। अब इसको हम अगर करेंगे यहाँ पे सेट, यहाँ पे आते हैं और चेंज करते हैं, इसका जो पिक्चर को क्या करते हैं, चेंज करते हैं। तो अब इसको हम लोग चेंज करेंगे, तो यदि चेंज करेंगे यहाँ से, यहाँ से अगर चेंज करेंगे, चलिए यहाँ से चले आए और यहाँ पे आने के बाद अगर इसको हम यहाँ से banner, banner नाम के अभी ये बनाए हैं, तो ये तो देखिए ये इसमें दिखाई दे रहा है, जो यहाँ से कैप्चर करके चला जाएगा, यहाँ से यहाँ तक मोबाइल में आएगा, ठीक, ये है जो मोबाइल में आ जाएगा, और ये है डेस्कटॉप के लिए और ये है जो टीवी के लिए। तो ये पूरा अगर डिजाइनिंग कीजिएगा तो टीवी के लिए, तो इस प्रकार से अगर बनाएगा तो एक्यूरेट आ जाएगा, नहीं तो आप banner अगर बनाते हो ऐसे तो क्या हो जाएगा, वो कहीं से कहीं कोई भी भाग जाएगा और वो सही से परफेक्ट नहीं आएगा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो।